हेलो दोस्तों, सभी को नमस्कार। मैं हूं पंकज मौर्य और स्वागत है एक बार फिर से आपका Ghar me Bagicha चैनल में। किसान भाइयों, आज हम बात करने वाले हैं कि आलू की फसल को पाले से कैसे बचाएं और अगेती और पछेती झुलसा इस समय बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, उसको कंट्रोल में कैसे करें। और देखिए हमारी आलू कितनी हेल्दी, कितनी स्वस्थ दिख रही हैं। तो आपकी भी आलू आलू की जो फसल है वो इस तरीके से हो सकती है। आप बस इस वीडियो को पूरा देखिएगा, आपको पूरी जानकारी मिलेगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। किसान भाइयों, आलू का जो ageti jhulsa होता है वह अल्टरनेरिया सोलेनाई नामक कवक से फैलता है। पत्तियों पर छोटे-छोटे गोल आकार के धब्बे बनते हैं, उनका रंग जो है भूरा होता है और बाद में जब रोग बढ़ जाता है तो उस समय उनका रंग काला पड़ने लगता है। यह रोग फसल जब चार से पाँच हफ्ते की होती है उस समय ज़्यादा लगता है। और जो पछेती झुलसा होता है वो फाइटोप्थोरा इन्फेस्टांस नामक कवक से फैलता है, इसे पाला रोग भी कहते हैं। किसान भाइयों, इन रोगों से, ये जो दो रोग हैं, इन रोगों से फसल का सबसे ज़्यादा नुकसान होता है आलू आलू की फसल में। तो इससे होता क्या है कि आलू के जो जो कंद होते हैं उनका आकार छोटा रह जाता है और फसल जो है वो कमज़ोर दिखने लगती है। उनका जो पत्तियों से फोटोसिंथेसिस होती है, जो प्रकाश संश्लेषण होता है वह कम हो जाता है, इसलिए आलू की जो कंद होते हैं उनकी ग्रोथ नहीं हो पाती है। तो आज हम इस वीडियो में आलू के इन दोनों रोगों की रोकथाम के बारे में बात करेंगे। वैसे इस समय जो आलू पछेती बोई गई है उसमें पिछेती झुलसा ज़्यादा देखने को मिल रहा है, क्योंकि अब मौसम जो है पछेती झुलसा के अनुकूल ज़्यादा बन गया है, तो इसलिए आपको इसे बचाना जब बहुत ज़रूरी है। किसान भाइयों, अगर आप आलू में आलू की फसल में बुआई के बाद जब एक महीने की फसल हो जाती है, उसके बाद अगर आप लगातार कार्बेंडाजिम या मैंकोजेब का छिड़काव लगातार आप करते रहते हैं पंद्रह दिन के अंतर पर, तो आपकी फसल में ये नहीं लगता है। लेकिन अगर आपकी फसल में ये लग चुका है तो आपको इससे थोड़ा हार्ड जो केमिकल होता है उसका स्प्रे करना पड़ेगा। हम आपको बता रहे हैं ऐसा केमिकल जिससे आपको दोनों जो आपके जो रोग होते हैं अगेती और पछेती, अगर आप इसका स्प्रे करते रहेंगे और अपनी फसल में दो से तीन बार अगर स्प्रे कर देंगे तो आपकी फसल में बिल्कुल भी ये रोग दिखाई नहीं पड़ेगा। तो चलिए आपको बताते हैं, आप नोट कर लीजिए। भाइयों, कभी-कभी आलू की फसल में इस तरीके से पौधे सूखने लगते हैं। ये देखिए, इस तरीके से पौधे जब सूखते हैं तो यह झुलसा का संकेत नहीं है। इसमें क्या है कि नमी बहुत ज़्यादा मात्रा में है। आप देखेंगे ज़मीन की इसे मिट्टी में तो नमी जो है बहुत ज़्यादा है। ऐसी कंडीशन आप अपने खेत में ना आने दीजिए। आलू की फसल पानी के प्रति बहुत ही संवेदनशील होती है, इसलिए इस अवस्था को अपने खेत में ना आने दीजिए और उसमें पर्याप्त मात्रा में नमी बनाए रखिए, ज़्यादा ना होनी चाहिए नमी। और अब देखिए, जब आपको झुलसा लगेगा आपके खेत में तो पछेती झुलसा में आपके पौधे की पत्तियां जो हैं इस तरीके से दिखने लगेंगी। यह दौर शुरुआत का है इसलिए ऐसे दिख रही हैं। यह धीरे धीरे फैलता जाता है। अगर इसका कंट्रोल नहीं किया गया तो बहुत ज़्यादा मात्रा में नुकसान कर देता है ये ये रोग। तो इसके कंट्रोल के लिए आपको क्या करना है, आपको बस एक ही दवा लेनी है जो मार्केट में रेडोमिल गोल्ड के नाम से आती है। उसमें पचास ग्राम की पुड़िया निकलती है। उस दवा को आपको लेना है और छिड़काव करना है।
यह दवा एक किलो के पैकेट में आती है और अंदर इसके बीस पुड़ियाँ निकलती हैं और ये बीस टंकी की ये दवा होती है। तो पचास ग्राम की पुड़िया आपको एक टंकी में डालनी होती है और छिड़काव करना होता है। हर पंद्रह दिन पे आप इसका स्प्रे कर सकते हैं। इसमें मेटालैक्सिल और मैंकोजेब बहुत अच्छी मात्रा में होता है, इसलिए यह बहुत इफेक्टिव दवा है। यह दोनों रोगों का कंट्रोल अच्छे से कर लेती है। और अगर आपकी फसल में इस तरह के लक्षण दिखाई दे रहे हैं, पत्तियां जो है सिकुड़ रही हैं धीरे धीरे, तो फिर आपको दो दवा स्प्रे करनी पड़ेगी। पहली जो है आपको जो हमने बताई है पहले, वो आपको लेना है पचास ग्राम के हिसाब से पर टंकी, और दूसरी दवा आपको लेनी है साथ में डाइफेंथुरान जो पेगासस नाम से आती है। इस दवा का आपको 25 ग्राम पर टंकी के हिसाब से लेना है। दोनों दवाओं को अच्छे से मिक्स करके आपको दो स्प्रे करने हैं। हर एक स्प्रे करने के बाद पंद्रह दिन के अंतर पर आप दूसरा छिड़काव कर दीजिए तो आपकी फसल बिल्कुल इस तरीके से हो जाएगी। देखिए पत्तियां कितनी खिली खिली हैं, इस तरीके से आपकी फसल हो जाएगी, सारे रोग आपकी फसल के दूर हो जाएंगे। तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।